सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो भाई यहाँ पे आ चुकी है खुशखबरी, जैसा कि मैंने बताया था जो पंद्रह पदों पर जो है नर्सिंग ऑफिसर की जो है यहाँ पे विज्ञप्ति जो है आयोग की तरफ से जारी हो चुकी है। उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड की तरफ से जो है पंद्रह पदों पर जो है यहाँ पे जो है नर्सिंग जो है ऑफिसर्स की यहाँ पे विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। सबसे पहले तो महत्वपूर्ण जो डेट है, इंपॉर्टेंट डेट है, यहाँ पे जो है ऑनलाइन आवेदन करने की जो तिथि है 12 जनवरी से 1 फरवरी तक है, ठीक है, यानी 1 फरवरी लास्ट डेट रहेगी ऑनलाइन आवेदन भरने की, ठीक है। अब जो है रिक्तियों की जो संख्या है पंद्रह है, ठीक है। और ये जो पद निकले हैं चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग उत्तराखंड में निकले हैं, ये ध्यान देना है, ठीक है। चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग में ये निकले हैं, ठीक है। तो ये नर्सिंग ऑफिसर के जो है पंद्रह पदों पे ये विज्ञप्ति जारी हुई है। इसमें देखिए 70% जो पद हैं, 70% पद जो है डिप्लोमा वालों के लिए है, जीएनएम वालों के लिए है, 30% पद यहाँ पे जो है बीएससी वालों के लिए है, यानी बीएससी नर्सिंग वालों के लिए है। इसी तरीके से जो अगर मेल्स की बात करें, सबसे पहले तो आपको ये समझना है जो हंड्रेड जो अस्सी परसेंट जो पद है वो फीमेल्स के लिए है, बीस परसेंट जो पद है वो मेल्स के लिए है, पुरुष के लिए है, ठीक है। अस्सी परसेंट जो फीमेल्स के लिए है उसमें से जो सत्तर परसेंट है वो आपके लिए रहेंगे डिप्लोमा वालों के लिए, और तीस परसेंट है डिग्री वालों के लिए, बीएससी जिन्होंने की हुई है, बीएससी नर्सिंग जिन्होंने की है या एमएससी नर्सिंग जिन्होंने की है, ठीक है। और उसके बाद देखिए जो आपका मेल वाला है उसमें सत्तर परसेंट डिप्लोमा वालों के लिए और तीस परसेंट रहेगा डिग्री वालों के लिए। तो डिग्री वालों के लिए परसेंट पद जो है यहाँ पे कम है, ठीक है। अब यहाँ पे जो लेवल सेवन का यहाँ पे आपको वेतनमान देखने को मिलेगा चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार चार सौ रुपए का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पद कोड ये दे रखा है, रिक्त पदों की संख्या यहाँ पे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल की, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगर आप यहाँ पे पदों का देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आप जो नर्सिंग अधिकारी महिला है उसके लिए देखिए जो डिप्लोमा वालों के लिए जो है जनरल में तीन सौ छियासठ पद है, जनरल कैटेगरी वालों के लिए ईडब्ल्यूएस के बासठ पद हैं, ओबीसी के 69, अनुसूचित जनजाति के 16, अनुसूचित जाति के 110, ठीक है। टोटल रिक्त पद यहाँ पे 623 है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप जो है डिग्री वालों के लिए देखें, यानी जिन्होंने बीएससी एमएससी नर्सिंग किया हुआ है, पाँच सौ उनतीस पद उनके लिए रहेंगे, उसमें दो सौ इक्यानवे जनरल के हैं, ईडब्ल्यूएस के बावन हैं, ओबीसी के छियासठ, अनुसूचित जाति के एक सौ एक और अनुसूचित जनजाति के 19 पद यहाँ पे हैं। इसी तरीके से जो मेल्स के लिए यहाँ पे आप देखेंगे तो जनरल के अगर आप देखेंगे यहाँ पे डिप्लोमा वालों के लिए दो सौ इक्यासी पद टोटल हैं, जिसमें एक सौ वन सिक्सटी नाइन जो है जनरल के हैं, 28 ई डब्ल्यू एस के हैं, 37 जो है आपका ओबीसी का है और बाकी आप अदर कैटेगरी का भी यहाँ पे देख सकते हैं। डिग्री वालों के लिए बहत्तर पद है यहाँ पे जनरल वालों के लिए और टोटल 131 है, बाकी अदर कैटेगरी का आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कुल रिक्त पद जो है पंद्रह सौ चौसठ है, जिसमें कि जनरल के आठ सौ अठानवे है टोटल, ईडब्ल्यूएस के 155, ओबीसी के एक सौ सत्तासी, ठीक है, और जो अनुसूचित जनजाति के 49, अनुसूचित जाति के जो है 275 टोटल पद यहाँ पे हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखेंगे ये आरक्षण जो है यहाँ पे दिया गया है कि भाई जो डिप्लोमा धारी 70% जो आरक्षण है उनके लिए यहाँ पे जो क्षैतिज आरक्षण है पूरा डिटेल से यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नर्सिंग अधिकारी महिला के लिए जो 30% पद है डिग्री वालों के लिए यहाँ पे दिया गया है, ये पद कोड भी इन्होंने दे रखा है, ठीक है। कि ये जो अब यहाँ पे उत्तराखंड के जो है पूर्व सैनिक है उनके लिए 5% आरक्षण में और जो लगेगा उत्तराखंड के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित 2% उनको आरक्षण मिलता है, दिव्यांगजन को 4%, अनाथ बच्चों के लिए 5%। तो यहाँ पे उस हिसाब से सीटों का विवरण भी ये दिया गया कि कितने कितनी सीटें उनकी रिजर्व हैं, ठीक है। इसी तरीके से मेल्स वालों के लिए भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। शैक्षिक अर्हता एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करें तो सामान्य सी बात है, आपको पता होना चाहिए कि आपके पास में बीएससी नर्सिंग अथवा जो है जीएनएम, ठीक है, आपके पास में होना चाहिए। और इसके अलावा पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग या जीएनएम आपके पास में हो, ठीक है। और यहाँ पे जो है आ, हिंदी का कार्य साधक ज्ञान वो तो आपको होगा, ठीक है। और आपका जो है नर्सिंग काउंसलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, उत्तराखंड नर्सिंग काउंसलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। बाकी डिजायरेबल क्वालिफिकेशंस आपका ये रहेगा। और यहाँ पे अभ्यर्थी के पास जो है देखिए उत्तराखंड या भारतीय नर्सिंग काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि आपके पास में उत्तराखंड जो रजिस्ट्रेशन नर्सिंग काउंसलिंग में आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। एज की बात करें तो एज यहाँ पे देखिए 21 से 42 वर्ष एज है यहाँ पे, ठीक है। 21 साल मिनिमम और 42 साल मैक्सिमम है। अधिकतम आयु सीमा में जो छूट है आरक्षण के अनुसार आपको अधिकतम आयु सीमा में छूट मिलेगी, ठीक है। तो ये इन्होंने यहाँ पे पूरा दिया गया है कि जो आपका जो छूट है वो किस तरीके से मिलेगी OBC, SC, ST, EWS category के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आरक्षण का तो मैंने बता दिया है। उसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट।
तो ये पूरा यहाँ पे दिया गया है। अब चयन प्रक्रिया हम देख लेते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस। तो ये जैसे कि मैंने पहले भी बताया सीनियरिटी वाइज रहेगा आपका। सीनियरिटी वाइज में जो आपका डिग्री है या डिप्लोमा है उसमें जो मार्क्स आपके आए हैं। दूसरा यहाँ पे जो है जैसे कि आपका 80% जो है फीमेल्स के लिए है, 20% मेल्स के लिए पद जो है निर्धारित है, ठीक है। तीसरा यहाँ पे रहेगा कि जो आपके कितने अंक हैं उसके परसेंटेज के आपका मेरिट बनेगी वर्षवार सीनियरिटी वाइज, ठीक है। और अब अगर जैसे किसी के जो है आ, जैसे डिप्लोमा तथा डिग्री धारक अभ्यर्थियों की योग्यता क्रम जैसे कि डिप्लोमा या डिग्री में उनके द्वारा प्राप्त अंकों से प्राप्त हो पृथक पृथक सूचियां तैयार करेगा। यदि दो या अधिक अभ्यर्थी समान अंक प्राप्त करें तो उनके नाम, अभ्यर्थी की आयु, जिसकी जन्मतिथि पहले हो उसका नाम पहले के आधार पर योग्यता क्रम में रखेगा, ठीक है। तो ये भी आप देख लीजिए, अगर मार्क्स सेम आते हैं तो फिर डेट ऑफ बर्थ जिसकी ज़्यादा होगी उसको ज़्यादा प्रेफरेंस यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये फिलहाल अभी आवेदन, क्योंकि 12 जनवरी से इसके आवेदन कर जो है शुरू होंगे, ठीक है। अब फीस जो यहाँ पर रहेगी सामान्य के लिए तीन सौ रुपये है, ओबीसी के लिए जो है तीन सौ रुपये है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए डेढ़ सौ और अदर कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये यहाँ पे जो है फीस आपकी रहेगी, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, तो ये है आपकी उत्तराखंड जो है जो स्वास्थ्य चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के अंतर्गत नर्सिंग अधिकारी महिला या पुरुष के पंद्रह पदों पर सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन। तो 12 जनवरी से इसके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो हो जाएंगे। जैसे ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होंगे यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगी, ठीक है। आप चैनल से जुड़े रहिए। और इसके बाद आपको नेक्स्ट जो भर्ती है, जो आपका उच्च उच्च चिकित्सा शिक्षा जब मेडिकल कॉलेजों में जो भर्ती आएगी नर्सिंग ऑफिसर्स की, वो भी मे भी जो है वो भी जल्दी यहाँ पे आयोग के द्वारा जल्दी यहाँ पे निकल जाएगी। फिलहाल तो पंद्रह सौ चौंसठ पदों पे जो भर्ती है इसका जो है आवेदन जो है शुरू हो, हो जाएंगे जल्दी इसके, ठीक है। तो अब आपको आने वाले टाइम में ये देखना होगा कि जो है किस तरीके से जो है जो स्टूडेंट्स हैं, जो जूनियर्स हैं, वो इसको इस भर्ती को देखते हैं, ठीक है। क्योंकि आपने पूर्व में भी जो देखा होगा उत्तराखंड यू जो प्राविधिक शिक्षा परिषद यूबीटीआर के द्वारा जो भर्ती निकाली गई थी सीनियरिटी वाइज, उसमें भी जो है वो पहले सीनियरिटी वाइज था, बाद में रिटर्न एग्जाम था, फिर जो है वो ऐसे लटक गया था, ठीक है। तो इसमें भी जो है आपको देखना होगा कि जो आप जूनियर सीनियर हैं वो मिलजुल के रहें, क्योंकि देखिए जो भर्ती आई है, ठीक है, चाहे किसी भी मोड में हो, सबका जो है होना चाहिए।